हमारी आज की रेसिपी एक बहुत ही वर्सटाइल दिश है आप चाहें तो इसको बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं घर वालों को टी टाइम स्नैक की तरह सेर्फ कर सकते हैं या किसी भी पाटी में as a snack और a starter भी सेर्फ कर सकते हैं वर्सटाइट होने के साथ-साथ ये एक बहुत ही healthy dish है और बहुत ही convenient है क्योंकि आप इसको पहले से भी बना के रख सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की recipe जो है healthy and nutritious vegetable cutlets welcome back ladies and gentlemen मैं हूँ आपकी chef और दोस सुगंधा और आप मुझे देख रहे हैं आपके अपने चैनल आउट अफ पैशन पे अगर आपको मेरी recipes पसंद आती हैं तो please like का बटन जरूर दबाएं subscribe करें मेरे चैनल को और नीचे दीगई बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताके आने वाली recipes की notification आपको मिलती रहें तो चलिए कुछ healthy और interesting से ingredients को mix करके बनाते हैं हम cutlet का base शुरुवात करते हैं पोहे से यह है एक कप पोहा जिसको मैंने तीन से चार बार दोके करीब 10 मिनिट के लिए ढखके रख दिया था आप चाहें तो इसके लिए मोटा या बारी पोहा कैसा भी ले सकते हैं पोहा इस तरीके से हाथ में mash हो जाना चाहिए अगर पोहा आपको dry लगे तो आप उसमें हलका सा पानी आइड कर लीजेगा अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक medium boiled आलू एक बारी कटा हुआ प्याज आधा कप grated पनीद एक medium size कप beetroot जिसको भी grate कर लिया है और बारी कटा हुआ हरा धनिया ये है एक tablespoon ginger, garlic और green chili आप चाहें तो इसमें से garlic omit कर सकते हैं इसमें है एक हरी मिर्ची, एक छोटा टुकड़ा अधरका और चार से पांच कलिया लस्सन की अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1-4 teaspoon chaat masala नमक स्वाद अनुसार half a teaspoon भुना हुआ जीरा एक teaspoon लालमेची पाउडर अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लालमेची जगे काली मिर्च भी जाल सकते हैं और आधी teaspoon red chili flakes अब इन सारे ingredients को अच्छे से mix कर लीजिए चट पटासा और healthy सा cutlet का masala बनके तयार है अब बनाते हैं हम इसके cutlets अब अपने हाथों को हलका सा grease कर लीजिए और थोड़ा सा masala ले हाथ में ले लीजिए अब इन cutlets को हम रोल करेंगे bread crumbs और तिल में देखिए एक plate में थोड़े से bread crumbs लीजिए और उस पे डाली थोड़े से तिल इसे जो हमारे cutlets हैं वो और healthy, tasty और crispy हो जाएंगे और कुछ इसी तरीके से आप बाकी के cutlets भी बना लीजिए cutlets बनके तयार हैं अब बारी है इनको shallow fry करने की जैसे कि मैंने recipe के शुरुआत में आपसे कहा था कि इन cutlets को आप पहले भी बना के रख सकते हैं तो इस stage तक ये cutlets आप freeze भी कर सकते हैं और उसके बाद जबी भी आपको ये बनाने हो उसको freezer से निकालिए थो करिए shallow fry करिए and they are ready to serve तो चलिए अब इन cutlets को shallow fry करते हैं shallow fry करने के लिए किसी भी एक flat pan में या तवे में थोड़ा सा तेल या घी ले लीजे cutlets को दोनों तरफ से shallow fry करिए धीमी आज पे करीब 2-3 मिनित के लिए तब तक जब तक ये crisp और crunchy नहीं हो जाते cutlets दोनों तरफ से अच्छी तरह कुख हो चुके हैं अब हम इन एक serving plate में निकाल लेते हैं उमीद करती हूँ ये चक पटी सी और healthy सी दिश आप बनाएंगे और अपनी family को भी जरूर खिलाएंगे प्लीज लाइक का बटन जरूर दबाईए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और नीचे दीगे बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली रेस पीज की notification आपको मिलती रहें